नमस्कार दोस्तों, मैं Rohan Sharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं 24 जुलाई 2022 के बारे में। 24 जुलाई 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीज़ें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज यहाँ पर बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में, Angel Number के बारे में, आज के अफर्मेशन के बारे में और magical time of the day के बारे में, जिसको करने से आप सभी को कहीं ना कहीं आज बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। चीज़ें बैलेंस होंगी और परेशानियां थोड़ी सी खत्म होने वाली है। वीडियो अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। 24 जुलाई 2022 रविवार का दिन रहेगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दिन है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव दिन है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन यहाँ पर मैं इस दिन को ज़रूर कहूँगा, क्योंकि जो कैलकुलेशंस आ रही हैं ये भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव डायरेक्शन में इंडिकेट करती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाए नंबर सिक्स का दिन, दिन का नंबर जो है वो नंबर सिक्स बनता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा नंबर है। और रविवार वीकेंड एक तरह से कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सिंग दिन भी यहाँ पर दिखाई देता है। आज के दिन की सबसे अच्छी खासियत क्या है? आज के दिन में आप अपने आप को खुश कर सकते हैं और अगर आपने किसी के साथ कोई परेशानी क्रिएट कर रखी है तो उन परेशानियों को भी आज के दिन आप दूर कर सकते हैं। इसके बहुत अच्छे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। आज का जो दिन रहेगा, इस दिन में अगर आप कहीं पर भी कोई परेशान है बहुत ज़्यादा, कोई डिप्रेस है बहुत ज़्यादा, तो आप उसकी मदद कर सकते हैं। प्लस आप अपने आप की भी मदद कर सकते हैं आज के इस दिन में। आज के दिन में आप सभी को दो ही चीज़ें करनी है, चेहरे पे स्माइल रखनी है और मुंह पे मिठास रखनी है। चेहरे पे स्माइल का मतलब है कि अपने मुंह को, चाहे आप किसी भी तरह से रहें, किसी भी सिचुएशन में ही क्यों ना हो, पर अपने आप को खुश फील कराएं और अपने चेहरे पे एक स्माइल रखें, दूसरों को भी खुश फील कराने की कोशिश करें। और दूसरा, अपने मुंह में मिठास रखने का मतलब है कि अपने शब्दों को इस तरह से आप इस्तेमाल करें कि उससे सामने वाले के दिल को तसल्ली मिले, सामने वाले के दिल को सुकून मिले और आप किसी के मन को ना दुखाएं, आप किसी को हर्ट ना करें। आज के दिन इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि जिस तरह से कैलकुलेशंस हैं वो प्यार बांटने वाली कैलकुलेशन है, प्यार बढ़ाने वाली कैलकुलेशंस हैं और परेशानियां दूर करने वाली, गिले शिकवे दूर करने वाली कैलकुलेशंस हैं। तो इसीलिए इस चीज़ का थोड़ा सा फ़ायदा उठाइएगा, इस रविवार का फ़ायदा उठाइएगा, तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा, इस दिन में आप सभी फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेंगे, फाइनेंशियली कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है, मेंटली काफ़ी ज़्यादा रिलैक्स रहेंगे, तो वो भी कहीं ना कहीं अच्छा समय है। और आउटिंग पर जा सकते हैं, बाहर घूम सकते हैं, ट्रैवल कर सकते हैं, उसमें भी कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। आज किसी के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं, किसी के साथ मुलाकात कर सकते हैं, पुराने दोस्तों से मुलाकात हो सकती है और कहीं बाहर आउटिंग पर जा सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा दिन यहाँ पर आज आपका जाने वाला है।
इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा, इस दिन में आप सभी का जो एनर्जी लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा। इसीलिए आज के दिन में लव एंड रिलेशनशिप के लिए भी दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। मतलब कि अगर आप किसी से प्यार करते हैं, अपनी रिलेशनशिप में आगे बढ़ना चाहते हैं तो बढ़ सकते हैं, अपनी फीलिंग्स को किसी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो वो भी शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ आज के दिन में नए रिलेशनशिप की शुरुआत करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं आएगी। छोटा सा कम्युनिकेशन और छोटा सा एक कन्वर्सेशन जो रहेगा आपका, वो एक काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग मूवमेंट बना सकता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी केमिस्ट्री क्रिएट कर सकता है। इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा, इस दिन में आप सभी को सेहत में भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट नज़र आएगा। आप सभी सेहत के लिहाज से भी देखा जाए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव फील करेंगे, अच्छा फील करेंगे एंड आप सभी को रिकवरी महसूस होगी। इनर पावर आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेगी आज, सोल पावर जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो इसीलिए ओवरऑल देखा जाए तो ये दिन health, wealth, family, finance, relationship हर तरह से पॉजिटिव ही रिजल्ट यहाँ पर देता हुआ दिखाई देता है। देश और दुनिया की यहाँ पर बात कर लें तो देश और दुनिया में भी चीज़ें जो है वो थोड़ी सी अच्छी दिखाई देती हैं। यहाँ पर कहीं ना कहीं बैलेंसिंग मूवमेंट बनेगा और थोड़ा सा पॉजिटिव डायरेक्शन यहाँ पर आता हुआ ज़रूर दिखाई देता है। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो देश और दुनिया में किसी न किसी आ, बड़ी न्यूज़ के और अच्छी न्यूज़ के आने के भी चांसेस यहाँ पर क्लियरली बनते हैं कि कोई बड़ा इवेंट या कोई बड़ा इंसिडेंट होता है या फिर कोई बड़ा अनाउंसमेंट होता है तो वो भी यहाँ पर बिल्कुल हो सकता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री जी कुछ अनाउंस कर सकते हैं, उसके भी चांसेस यहाँ पर क्लियरली दिखाई देते हैं। राशियों के लिहाज से देखा जाए तो राशियों में वृषभ राशि, मिथुन राशि, तुला राशि, धनु राशि और कुंभ राशि के लिए समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फ़ाबेट्स में यहाँ पर बात करा जाए तो अल्फ़ाबेट्स में A, C, D, M, N, L, P, R और आई आप सभी के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। नंबर्स में यहाँ पर बात कर लिया जाए तो नंबर में नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पाँच, नंबर छः और नंबर सात के लिए दिन काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बर्थडेज के बारे में। अगर आज आपका जन्मदिन है, अगर आज आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि दिन शानदार जाएगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको यहाँ पर महसूस नहीं होगी। अगर आज आपका जन्मदिन है तो जो आने वाला साल रहेगा ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साल जाता हुआ दिखाई देगा। कोई नई अपॉर्चुनिटीज़, नई चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलेंगी, नए डायरेक्शन में आप अपने आप को इन्वॉल्व कर सकते हैं और साथ ही साथ नई अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर रहेंगी, शादी के योग यहाँ पर बनेंगे और हर तरह से कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो डेफिनेटली ये साल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता हुआ दिखाई देता है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर संडे मेडिटेशन के बारे में। आज के दिन में आपको कौन सा मेडिटेशन करना है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल रहेगा और आपकी परेशानियों को दूर करने में आपकी मदद करेगा। नोट कर लीजिएगा।
आज के दिन में वैसे कभी भी कर सकते हैं इस मेडिटेशन को, दोपहर का समय भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में आपको क्या करना है, आज आपको इस मेडिटेशन के लिए व्हाइट कलर का इस्तेमाल करना है। आप व्हाइट कलर का इस्तेमाल करें, व्हाइट कलर के कपड़े पहने, व्हाइट कलर के कपड़े को बिछा कर उसके ऊपर बैठ जाएं तो भी अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ आज के दिन जब मेडिटेशन करेंगे तो अपने सामने कुछ व्हाइट चीज़ ज़रूर रखिएगा ताकि आप उसे देख पाएँ ड्यूरिंग द मेडिटेशन और बिफोर द मेडिटेशन. पानी का ग्लास पी लीजिएगा एक बार और एक पानी का ग्लास अपने साथ में साथ में रख लीजिएगा ताकि बाद में आप इसको पी पाएँ। आप मेडिटेशन करने से पहले तीन बार गहरी सांस लीजिएगा और उसके बाद आराम से बैठ करके आपको क्या करना है, आज के दिन में जब आप मेडिटेशन के लिए बैठेंगे तो आपका फेसिंग जो रहेगा वो towards to the east direction आपका फेसिंग रहेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आपके हाथों की जो पोजीशन रहेगी वो स्ट्रेट और आपके हाथ इस तरह से बंद रहेंगे, थंब आपका बाहर रहेगा। ये आपको ड्यूरिंग द मेडिटेशन करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, धीरे धीरे अपनी आंखें बंद करनी है और व्हाइट कलर जो आपके सामने है उसे अपने अंदर ऑब्जर्व करने की कोशिश करनी है। जी हाँ, व्हाइट कलर आपको ऑब्जर्व करना है, अपनी आंखों को व्हाइट कलर के साथ साथ धीरे धीरे बंद करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और उसके बाद अपने आप को रिलैक्स कर करके तीन बार गहरी सांस लेकर के अपने आंखों पे अपने ध्यान को फोकस कर दीजिए और धीरे धीरे ध्यान को यहाँ पर केंद्रित करने की कोशिश करिएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको बिल्कुल भी डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए ड्यूरिंग द मेडिटेशन, और जितना आराम से और जितना रिलैक्स होकर मेडिटेशन को करेंगे उतना अच्छा रहेगा। आपको ध्यान फोकस नहीं करना है, लाइक फोर्सफुली फोकस नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पहला ध्यान आपका अपनी आंखों पर होना चाहिए और दूसरा ध्यान आपका मिडिल ऑफ द सेंटर होना चाहिए, वो भी धीरे धीरे आने की कोशिश करिएगा। तो ये आप करेंगे, इससे आपको काफ़ी अच्छा रहेगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, पैसों के बारे में सोचना है। जब आप मेडिटेशन के सेंटर पे चले जाएंगे तो आपको मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स के बारे में सोचना है कि आपकी लाइफ में कौन सी पैसों की प्रॉब्लम्स हैं, कौन सी पैसों की परेशानी है, और उसको ब्लॉक को हटाने के लिए, ब्लॉकेज को सॉल्यूशंस की तरफ लेकर के आने के लिए आपको क्या करना है। इसके बाद आप अपने इष्ट देव को याद ज़रूर करिएगा ड्यूरिंग द मेडिटेशन, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसके बाद धीरे धीरे अपनी आंखें खोलिएगा और आप चाहें तो आराम से बैठिएगा थोड़ी देर और वापस उस वाइट शीट या वाइट पेपर या वाइट चीज़ जो आपने सामने रखी हुई है उसको देखने की कोशिश करिएगा। थोड़ी देर बाद आपको बहुत अच्छा फील होगा और इस मेडिटेशन के एक डेढ़ घंटे बाद का जो रिजल्ट आएगा वो और भी ज़्यादा अच्छा जाएगा और बहुत अच्छी एनर्जी आपको महसूस होना शुरू हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि मेडिटेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के अचूक उपाय के बारे में। उससे पहले पुणे में मेरा बस अब दो ही दिन और बचे हैं, तो पुणे में अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं तो जल्दी से अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिए। मुंबई के व्यूअर्स को कहूँगा कि ऑलरेडी स्लॉट्स कम बचे हैं मेरे पास। अगर आप सभी मुंबई में मिलना चाहते हैं तो थोड़ी सी फुर्ती दिखाइएगा और जल्दी आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर दीजिएगा। लास्ट मोमेंट पे आपको आपकी पसंद का समय भी नहीं मिलेगा और आपको सही स्लॉट भी शायद ना मिल पाए, तो फिर वहाँ पर आपको परेशानी ज़्यादा ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। और एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, जिन्होंने कॉल कंसल्टेशन बुक किया है या जो व्हाट्सएप पर मैसेजेस सेंड कर रहे हैं, वो ये महसूस कर रहे हैं कि उन्हें इंस्टेंट रिप्लाई नहीं मिल पा रहे जो कि हमेशा मिलते हैं। थोड़ा सा पेशेंस रखें, थोड़ा सा वेट करें। आपको जैसे पता ही है कि मैं विजिट पे चल रहा हूँ अभी, तो इंस्टेंट रिप्लाई नहीं मिल पाएगा, थोड़ा डिले हो सकता है। और डोंट वरी, आपका कॉल कंसल्टेशन कहीं नहीं जाएगा, मैं खुद आपसे कॉल पर बात करूंगा और थोड़ा समय लगेगा क्योंकि कैलकुलेशंस बहुत सारी है मेरे पास और उसको चेक करने में समय बहुत ज़्यादा नहीं मिल पा रहा है, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, बुरा बिल्कुल भी मत मानिएगा और जल्दबाजी करके अपने आप को परेशान मत करिएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर वैदिक उपाय के बारे में। आज का जो वैदिक उपाय है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। वैदिक उपाय आज आपको जो करना है, हल्दी का टीका अपने माथे पर लगाना है, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आपको क्या करना है, ओम नमः शिवाय का जाप आप करें कम से कम 21 बार, उससे आपको अच्छा फ़ायदा मिल जाएगा। और अगर किसी विशेष कार्य से बाहर जाते हैं तो व्हाइट कलर और व्हाइट शेड में कोई भी कलर आप पहन लें तो वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आज के दिन में पानी में कुछ मीठा मिला के दिन में 2 बार मीठा पानी ज़रूर पीजिएगा, उससे भी काफ़ी अच्छी एनर्जी आपको देखने को मिलेगी। आज का जो Angel Number है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा आप सभी के लिए, नोट कर लीजिएगा। आज का Angel Number 5211 बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत अच्छा नंबर है और काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव नंबर यहाँ पर दिखाई देता है। तो ये नंबर आपके ब्लॉकेजेस को खोलेगा और खुशियों को आपके पास लाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता हुआ नजर आएगा। तो इसके लिए ये नंबर आपको कहीं ना कहीं एक अच्छे लेवल पर आगे ले जाने की कोशिश करता है। आज का जो मैजिकल टाइम रहेगा ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। वन ओ क्लॉक आफ्टरनून जो है वह वहाँ से मैजिकल टाइम आपका शुरू होता है और two forty seven, two forty seven P M तक ये आपका चलता है। तो ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव समय रहेगा। इस समय में अगर आप कोई भी काम करते हैं तो उसके अच्छे होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। इस समय के अंदर आपकी फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा ताकि कोई आपको दिक्कत परेशानी ना हो। आज का जो अफर्मेशन है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इस अफर्मेशन को सुबह सुबह उठ के खुले आसमान में बोलिए, मिरर में देख के बोलिए, साथ ही साथ आप घर में एक एक मेंबर को भी ये अफर्मेशन बोलिए तो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इस अफर्मेशन को दिन में 2 से 3 बार अपने आप को भी बोलने की कोशिश करिएगा तो आपको अच्छा रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। I am living my life with awareness and gratitude. I am living my life with awareness and gratitude. ये आपको आज बोलना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे एंड कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको नहीं आएगी। उम्मीद करता हूँ कि रविवार का दिन आपका शानदार जाएगा और बहुत अच्छे से आप इस दिन को सेलिब्रेट करेंगे, एंजॉय करेंगे और फैमिली के साथ थोड़ा समय ज़रूर बिताएंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।